हेलो एबरियो मेरे गणी लाइव जैनुए आपका मोस्ट बेलकम है और एक शस्ते वाले गमले ओ यह मेरी स्ट्ऽिस स्ट्राइवबल क्लिक्ट PP वैससा बोलन सबस्दुुछ विल दिजुए पांच से कम यह चेंज डू धोलोर यह प्लांट लगाएए पोलो yells यह में बहा हैं काफी सफ्वान इलता है कि आपडर हैं यह जो सारी गमले हैं यह फांच गमले लाई हूँ और यह दस रुपई का एक व्यसे इतना चोड़ा आप इसकी देखिए कितनी हैं उपड़ से और लामभाई बहाँ कापी अच्छे पांच इंच से इतने बड़े बड़े आपाइब में ईपलिका कजा इतनी बड़े है। तो अच्छे से चलेगी और यह मात्र यह 10 रुपे कि ए और कितने सारे प्लांथें कि अभी दिखातीय। और ऐसी सुंदर है और इसको भी देखो इनके बताती है कितनी की है है तो ये तीन और यह चाओ ये पांच और यह इतनी अच्छी ग्रोथ है इसकी यह बड़ी है और यह मैं सीधे यह सीजनल प्लांट होटते हैं यह केलम डोलागी तो मैं सीधे इन गमलों में लगादी हुआ दो दो या एक भी लगा सकते हैं क्योंकि धल्दी प्लांट हैं और आप यह देखाते हूं इसको भी खोल गई यह पेपर में लिप्टे हुए कागज में यह देखो एक यह वह है और यह 3 4 5 6 और साथ समिल इसमें और यह साथ अगर साथ गंङ कि अंग लेंगी तो पबन कर था तो तो और अगर हम अभी लगा रहे हैं सब्सेपलिंग अभी हम जाती है जैसे आपको का यह भी नर स्ट क मिल जाती है तो हम安全 पढ़ते है तो लेकिन अगर आप यहां रिषिखेश में रहते हैं तो आई डिपल से जो हाट लगती है तो भी वहां से ला सकते हैं और इक इतने सस्ते हमारे प्लांट पढ़ जाएंगे और कि तो यहां नर्सरी से पाँएंगे तो यह प्लांट हमें 40 रुपए 50 रुपए से कमनी मिलेग तो भी खर्वाएंगे और इस सस्ता गमला वी शिस्ता हैं और यह प्लांट भी कितने सब्सक्ते पड़े अगर आप लाना चाहिए तो वह ला सकते अब मैं इसकी रिपोर्टिंग करूंगी अब यह बिंटर प्लांट है शीजनल प्लांट है तो मैं इसमें इसको लगा दू और मैंने यह स्वेल तयार किया यह मैं बताती हूं इसका इस्वेल का जैसा मैं बनाती हूं एक 파ट एक पाट कोको पीट एक पांट यह बरनी कमपोज और ढूर्स हेसा चोटे चोटे हैं यह पाच तो दो मुठी में इसमें नीम खाली ले लोगी और एक फंगी साइड में डाला हुआ एक चम भर के अच्छा सा यह सब डाले हुआ है और इनको अगर हाँ आप चाहिए अगर आपके पास कोको पीट नहीं वैसकती आराम से मिल जाता है कहीं नर्श दो भी बिक्र सकते शुष अधा रोत ग्रण मैं इसको लगाऊ कि यह मेरे मिला यह भूंप है इसमिरमे लगाने से पहले एक तो इसमें वाच से होल आते लेकिन हमंत्य फिर भी उसमें ठोड़े से यह चित करने पढ़ते निशान और उदिए वर में आपड़े काली जरूर होते हैं ज voulaisब किलेे कि नहीं है लिगुसपनτα ट्थक को बड़िया है जैसे पत्थार आपके पास चोड़े गबल्ता और आपके स्कुनि दोलने को लगा दिंगे उनकलें और विट्टिन ना निकलें अब इसको मिला के और आपको यह लगा के दिखाती है इसको गवले में रभार रहे हैं अगर आप भी सेट्लिंग लेना चाहते हैं तो आप ले सकते हैं वह इस सब जगह मिर जाती है आज कल तो अभी नवंबर के महीने में अक्टूवर से सुरू हो जाती है और नवंबर के महीने में मिलती है काफी इस समें अभी काफी बड़ी बड़ी होगी फिर तो यह पूरे प्लांट तयार हो जाएंगे अब इसको में बीचों बीच इसमें सट कर दूं भी देखेंगे इतना भर लिया लगा के इसको यह में थोड़ा सा इसमें तो ऐसा लग रह इसमें लगा दूंए यह मेरी सारी सेफिम लगके तयार होगी है और इनमें तो मैंने पानी भी टाल दिया है और यह काफी सारी थे इसलिए मैंने किसी में दो लगाई है किसी में एक लगाई है इसमें एक लगाई है और अगर मुझे बाइचंस अगर जरुत पड़ेगी ब इस तरह केसमें लगा लेको लिए był अभी कितने अभी मैं इसको पानी nelle ये पानी से नहीं दिया्टन से मैं तो इससे अगर पानी लगाओंगे तो ज्यादा बहता है तो अगर हम उससे बड़े बटन से ज्यादा पानी लगाएंगे एक साथ तो उसमें क्या है गड़ा पड़ जाएगा और इनकी जड़ छोटी-छोटी जड़ है इनकी रोट्स तो वह खराब होने का खत्रा है इसलिए मैंने इसी स्प्रे बोतल से लगाया यह मैंने लगा कि देखो तयार कर दी अब इसको हमने क्या करना है इसको चाया में रखना है दो तीन चार दिन है तो चार दिन रखोगी और आपको अगर सेड़ी एरिया है आपके पास तो उसमें रख लीजिए ताकि इसमें थोड़ी मिलती रहे और इसमें धुब भी शीली ना पड़े ऐसी जगे रखना कि जो है डायरेट दूप ना पड़े और मैं तु क्या करती हूँ मिट्टि जब इसं बनाती हूँ तो दो दिन पहले ही जब लगाती हूँ बड़ान्कों दो तीन दिन पहले ही है इसमें रह लेती खंगी साइट और नीम खली डालते हैं लेकिन फिर में उसको गुप में रखते हूं और तब मेरा प्लांट एक भी नहीं मरता है और सारे अच्छी से सर्वाइब करते हैं और यह और हमें एक चीज का और धियान रखना है अगर हम आजकल जैसे बिंटर में लगाते हैं वैसे गभी कभी मैं लगा लेती हूं बिना ये गलपस के लेकिन अगर हमारे पास गलपस है तो जरूर डिलाफ्स पहने लगाए नहीं तो हातों की क्या है यह खराब हों जाते हैं हमारे हाथ मिट्टी में और खाद में अर्फंगी साइड में तो इसलिए गलफ्स जरूर पहने य और से पिवी अमरे अटुब जो झाया जो है वे आ कर दो कि लुट थे नुट जनाँ आ और स्वाव कर दो डू आंगे ता है